Hello and welcome friends, आज की ये वीडियो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल और लिब्रा कैल्क का कॉम्बिनेशन है। तो आज के इस वीडियो में हम पूरा का पूरा यही डिस्कस करेंगे कि कैसे हम लिब्रा ऑफिस को यूज करें और इसमें जो सेल address होते हैं, जिसको आप सेल रेफरेंस के नाम से जानते हैं, अगर आपने पूरा का पूरा एक्सेल सीखा और ये नहीं सीखा, यानी सेल address नहीं सीखा, जिसको कि सेल रेफरेंस भी कहते हैं, तो पूरा का पूरा एक्सेल सीखना बेकार हो जाएगा आपका। चाहे आप लिब्रा ऑफिस कैल्क की बात करें, सेम है, वो भी तो स्प्रेडशीट ही है। गूगल शीट की बात करें तो सेल address को सीखना बड़ा जरूरी है और ये खासतौर पर कई एग्जाम्स में पूछा जाता है, ठीक है। और अगर आपको देखिए फॉर्मूलाज तो सबको ही सिखाता है, फंक्शंस का यूज करना सभी सिखाते हैं, लेकिन सेल address के बारे में जानकारी अगर आपको नहीं है तो पूरा का पूरा एक्सेल हो जाएगा आपके लिए बेकार। तो चलिए आइए समझते हैं इसको। हम पहले एक्सेल और लिब्रा कैल्क दोनों ओपन कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो एक्सेल ओपन कर लेता हूं। ये हमारा एक्सेल है, इसको मैं ओपन कर लेता हूं, ठीक है। और एक्सेल के ओपन करने के बाद एक सॉफ्टवेयर है जिसका नाम है लिब्रा कैल्क। तो ये लिब्रा कैल्क है और इसे भी हम ओपन कर लेते हैं। तो एक्सेल के बाद ये लिब्रा कैल्क भी हमने ओपन कर लिया है, देख सकते हैं, ठीक है। अब आ जाते हैं एक्सेल पर वापिस। ये एक्सेल पे जाके क्लिक किया तो यहाँ पर एक नया पेज आ गया, ठीक है। इस वीडियो में हम काफी सारी चीजें सीखेंगे, लेकिन इसमें मेन चीज है आपका मेन फोकस जो है सेल address को लेकर के है। तो देखिए सेल address 3 टाइप्स के हैं। कुल मिलाकर के जितने भी स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर आप चलाएंगे, स्प्रेडशीट कहते किसको हैं? स्प्रेडशीट कहते हैं जो सॉफ्टवेयर रो और कॉलम से मिलकर बना होता है। अब रो क्या है, कॉलम क्या है? तो देखिए एक्सेल में ये 1 दिखाई दे रहा है ना, ये पूरा का पूरा आप इधर से लेकर जहां तक आप जाइएगा ये पूरा एक जो रो दिख रहा है आपको ये, ठीक है, ये एक रो जो है ये 1 नाम से है और इसे रो कहते हैं। आप देखिए ये पूरा आप ऊपर से नीचे की तरफ बढ़ते हैं तो ये पूरा कॉलम है ए वाला। अब नीचे तक जहां तक चले जाइएगा ये पूरा एक कॉलम है। तो रो और कॉलम के मिलने से क्या बनता है? स्प्रेडशीट बनता है। ये स्प्रेडशीट ही है। इसी तरीके से जब लिब्रा कैल्क को देखेंगे तो इसमें भी देखिए ये 1 रो है, तो पूरा ये रो हमने सेलेक्ट कर रखा है। अब ये देखिए ये पूरा कॉलम हो जाएगा। तो रो और कॉलम जहां मिलेंगे उससे क्या बनेगा? स्प्रेडशीट, ठीक है। ऐसा एमएस वर्ड में नहीं होता है। अगर आप वर्ड को ओपन करेंगे तो यहां पर जो है रो और कॉलम नहीं आपको दिखाई पड़ेगा, ठीक है, इंटरसेक्शन होता हुआ नहीं नजर आएगा आपको। ये सीधा जो है फ्लैट जो है आपको दिखेगा। अगर एमएस वर्ड की बात करें तो इसको ओपन करेंगे तो ये सीधा आपको सादा पेज दिखेगा, जैसे कि यहाँ पे आपको दिख भी रहा होगा। देखिए यहाँ पर ये ओपन हो गया है। यहाँ से फाइल पे जाके हम न्यू पेज ले लेते हैं। ये गए यहाँ पर और ये न्यू पेज ले लिया हमने। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो है न्यू पेज आया है तो यहाँ पर रो और कॉलम आपको दिखाई नहीं पड़ रहा है, ठीक है। तो इसमें रो और कॉलम नहीं होता, लेकिन बाय डिफॉल्ट का मतलब होता है कि जैसे ही हम ओपन करें तो हमें रो और कॉलम इसमें दिखाई दे रहा है, लेकिन एमएस वर्ड में नहीं दिखाई पड़ रहा है। तो वर्ड जो है वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर होता है और एक्सेल जो है क्या होता है, एक्सेल जो है आपका स्प्रेडशीट होता है, ठीक है। अब यहां पर क्या करता हूं, यहां पर डाल देता हूं मैं नेम ऑफ प्रोडक्ट, ठीक है। ये लिख दिया नेम ऑफ प्रोडक्ट, ये टाइटल डाल दिया हमने, ठीक है। तो ये हो गया नेम ऑफ प्रोडक्ट। अब देखिए नेम ऑफ प्रोडक्ट जैसे ही हमने लिखा तो ये अब बाहर आ गया। ये देखिए ये प्रोडक्ट जो है बाहर लिख रहा है। तो इसको सही करने के लिए एक शॉर्टकट की बताता हूं। क्या करेंगे, जिस भी सेल को आप सही करना चाहते हैं उस पर क्लिक कर दीजिए और आपको क्या प्रेस करना है, पहले प्रेस करना है अल्ट, अल्ट दबा के छोड़ दीजिए, फिर एच दबाइए छोड़ दीजिए, ओ दबाइए छोड़ दीजिए और आई दबाइए छोड़ दीजिए। ये रिसाइज हो जाएगा अपने आप, ठीक है। या तो आप ऐसे ड्रैग करके रिसाइज कर सकते हैं या तो ये भी एक तरीका है। अब यहाँ पर प्रोडक्ट की प्राइस की बात होगी तो ये प्रोडक्ट की प्राइस हो गई। अब यहाँ पर क्वांटिटी की बात होगी तो ये क्वांटिटी हो गया और यहाँ पर आएगा क्या, टोटल, ठीक है। और इस पर जीएसटी भी अप्लाई होगा तो कितना जीएसटी अप्लाई हो रहा है वो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर जो है जीएसटी अमाउंट आ जाएगा कि कितना जीएसटी लगा, वो अमाउंट कितना हुआ, वो चीज जो है यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर Percentage वाला जीएसटी आएगा, जीएसटी इन परसेंट, ठीक है। तो ये हो गया। अब यहाँ पे प्रोडक्ट का नेम, तो नेम डालते हैं हम, ठीक है। तो नेम में हम क्या करते हैं, यहाँ पे डाल देते हैं लैपटॉप, तो ये लिख दिया लैपटॉप, फिर एंटर करते हैं, दूसरे वाले सेल में आते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं डेस्कटॉप, तो ये हो गया डेस्कटॉप, एंटर करेंगे। फिर यहाँ पर जैसे ही आते हैं तो यहाँ पर एक अन्य नाम लिख देते हैं जैसे कि प्रिंटर, ठीक है, ये प्रिंटर हो गया। यहाँ पे लिख देते हैं एसएसडी, तो ये एसएसडी हो गया। यहाँ पे लिख देते हैं माउस, MOUSE mouse, और यहाँ पे लिख देते हैं KEYBOARD keyboard. तो ये सारी चीजें हो गई। अब यहाँ पर आकर के प्राइस डालना है, तो हम चाहते हैं ना कि प्राइस जब लिखा हुआ आए तो उसमें रुपीस का साइन ऑलरेडी बने, तो हम क्या करते हैं, इतने हिस्से को सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। हम क्या करते हैं, यहाँ से जो है ये इतना हिस्सा सेलेक्ट कर लेते हैं और सेलेक्ट करके क्या करेंगे, कंट्रोल बटन प्रेस कर लेंगे, ठीक है। और यहां पर आकर के इसको भी सेलेक्ट करेंगे इतना हिस्सा, और इसको भी सेलेक्ट कर लेंगे। कंट्रोल बटन अब आपको छोड़ देना है, छोड़ दिया, ठीक है। तो अगर आप एक साथ 3 या 4 या 5 अलग अलग नॉन एडजेसेंट सेल्स को और जो रेंज है उसको सेलेक्ट करना चाहते हैं तो आप ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। समझ में आ रही है बात। अब लेकिन हमको क्या करना है, यहां पर जो है इसको और फिर इसको और इसको कौन सा फॉर्मेट देना है, रुपीज वाला। तो यहां पर आपको जनरल दिखाई पड़ रहा होगा, हम होम टैब में हैं। यहां से जनरल को हटा करके करेंसी बनाना है। जैसे ही करेंसी बनाएंगे तो यहां पर ये रुपीज के फॉर्मेट में आ जाएगा, ठीक है। फिर भी ना दिखाई दे फॉर्मेट तो यहां से इंग्लिश इंडिया कर लीजिएगा, वो फॉर्मेट में बदल जाएगा, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पर कमाल, लैपटॉप है तो लैपटॉप है 70,000 का, तो यहाँ पे 70,000 दिया तो यहाँ पे रुपीस का साइन ऑलरेडी आ जाएगा अपने आप, ठीक है। इसी तरीके से डेस्कटॉप है तो 35,000, तो ये 35,000 जैसे ही दिया तो यहाँ पे आ गया। प्रिंटर है तो यहाँ पे 20,000 कर देते हैं तो ये 20,000। SSD है तो यहाँ पे 3,000 कर देते हैं, 3,000। माउस है तो 200 रुपए कर देते हैं। कीबोर्ड है तो 500 रुपए कर देते हैं। तो ये हो गया इस तरीके से। अब क्वांटिटी वाले सेल में आएंगे तो क्वांटिटी वाले सेल में यहाँ 5, 10 जितना क्वांटिटी होगा यहाँ पे डालते चले जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्वांटिटी हमने डाल दिया है, देख सकते हैं, और इस तरीके से हो गया। अब हमको टोटल करना है तो याद रखिएगा कि एक्सेल हो या लिब्रा कैल्क हो, कोई भी स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर जो होता है वो कैसे उसमें फार्मूला को शुरू करने का तरीका क्या है, is equal to लगा के, यानी बराबर का निशान लगा के। तो ये बराबर का निशान लगाया। अब इसका सेल address है, क्या है सेल address, देखिए ये है C कॉलम दिख रहा है ऊपर और 2, यहाँ पे देखिए ये C2 में है, यानी इसको अगर हम सेलेक्ट करते हैं is equal to लगाने के बाद तो यहाँ C2 अपने आप आ जाएगा। यानी 70,000 कहाँ लिखा हुआ है तो C2 के अंदर लिखा हुआ है, तो ये C2 आ गया। अब मल्टीप्लाई कर दीजिए, किससे मल्टीप्लाई करना है, 6 से, तो हमारा टोटल आ जाएगा। अच्छा ये बताइए 6 कहां पर है, तो D2 में है। देखिए ये D column है और 2 रो है, तो D2 में है तो यहाँ D2 आ जाएगा। अब एंटर करेंगे तो यहाँ टोटल आ जाएगा। अब आपको बार बार टोटल कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं, क्योंकि एक्सेल के अंदर इनेबल फिल हैंडल की क्वालिटी होती है और इसी क्वालिटी के चलते ये फेमस हुआ। और यहाँ से आप क्या करिएगा, जैसे यहाँ पर आइएगा ना तो यहाँ पर एक प्लस का निशान बनेगा। देखिए यहाँ पर आते ही एक प्लस का निशान बनेगा और यहाँ से आप ड्रैग कर दीजिएगा इसको, ठीक है। अगर आप ड्रैग नहीं कर पा रहे हैं तो इतने हिस्से को सेलेक्ट करके कंट्रोल डी प्रेस कर दीजिए तो सबका रिजल्ट आ जाएगा। जिसका जितना प्राइस हो, जितना यूनिट, उसके हिसाब से टोटल आता चला जाएगा। अब यहाँ पर जीएसटी इन Percentage की बात है तो यहाँ पर एक बनाना है हमें ड्रॉप डाउन। क्या बनाना है, ड्रॉप डाउन। तो ड्रॉप डाउन बनाने के लिए डेटा वैलिडेशन पे जाना पड़ेगा और ये डेटा वैलिडेशन नाम का ऑप्शन मिलेगा कहां पर, तो पहले तो हम इतना हिस्सा सेलेक्ट कर लेते हैं क्योंकि इतने हिस्से में वो ड्रॉप डाउन चाहिए हमें। डेटा टैब पे जाएंगे, ये डेटा टैब पे गए और यहां से आपको मिलेगा डेटा वैलिडेशन। तो ये डेटा वैलिडेशन पे आए और यहां से एनी वैल्यू को बना दिया क्या, लिस्ट। और यहां पर अब Percentage में एंटर करते चले जाएंगे, 5% कॉमा देखिए, फिर 10% कॉमा देखिए, फिर 12%, फिर कॉमा देखिए, फिर 18%, फिर कॉमा देखिए 21%, फिर कॉमा देखिए 28%, ठीक है। तो ये सब कर लेने के बाद हमें क्या करना है, ओके कर देना है। यहां से ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद यहां पर क्लिक करेंगे तो ये 5% हो गया, यहां पर आएंगे 10% हो गया। फिर मान लीजिए इस पे 5 ही परसेंट लग रहा हो तो यहाँ 5% लगा दीजिए। यहाँ से चूज करना बड़ा आसान हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। मान लीजिए इस पे 28 है तो 28 कर दिया, सपोज कीजिए यहाँ पे 21 है तो 21 कर दिया। अब जीएसटी अमाउंट कैसे कैलकुलेट होगा, जीएसटी अमाउंट को भी कैलकुलेट करना बड़ा आसान है, is equal to का निशान लगाइए, ठीक है। अच्छा ये बताइए ये जो जीएसटी अमाउंट है कौन से सेल address में है, मतलब इसका सेल address क्या है, तो F2 है, F2 है। तो अगर सिंपली F2 बोले तो इसे कहते हैं रिलेटिव सेल address. क्या कहते हैं? Relative cell address. Cell address 3 तरीके का होता है, ध्यान दीजिएगा। सेल address कितने तरीके का होता है? 3 तरीके का होता है। पहला होता है रिलेटिव सेल address या सेल रेफरेंस बोलते हैं इसको, ठीक है। तो अगर हम इसको सेलेक्ट करें तो यहां पर क्या आ जाएगा, E2 आ जाएगा अपने आप, टोटल को सेलेक्ट करें तो, क्योंकि टोटल में ही तो हमारा टैक्स छिपा हुआ है, ठीक है, टोटल में ही तो हमारा टैक्स छिपा हुआ है, है कि नहीं। लेकिन मान लीजिए कि हम यहाँ पर is equal to हटा देते हैं और इतना जो हमने किया है इन सबको भी हम हटा देते हैं, यहाँ पे कुछ भी नहीं रखते हैं। तो अभी यहाँ पर अगर हम कुछ भी नहीं रखते हैं तो क्या होगा, तो यहाँ पर is equal to लगाते हैं और is equal to लगा के इसको सेलेक्ट करते हैं, E2 आ जाएगा। E2 एक रिलेटिव सेल address है। अब दूसरा जो सेल address है उसे कहते हैं मिक्स्ड सेल address. रिलेटिव की क्या खासियत है, रिलेटिव में आपको डॉलर का साइन कहीं भी नहीं मिलेगा। डॉलर का साइन समझते हैं ना, ये डॉलर का साइन है, ऐसे डॉलर का साइन बनता है, ठीक है। तो अगर आपको किसी भी चीज को फिक्स करना है कि वो बदले ना, चेंज ना हो, जैसे सपोज कीजिए यहां पर इक्वल टू लगाता हूं, इसको सेलेक्ट करता हूं और मल्टीप्लाई कर देता हूं 5% से, तो हमारा टैक्स आ जाएगा और एंटर कर देंगे तो ये आ गया। लेकिन इसको अगर नीचे ड्रैग करते हैं, ठीक है, नीचे क्या करते हैं, ड्रैग करते हैं। अब ये ड्रैग करने वाला आ नहीं रहा है, तो इसके पीछे का रीजन ये है कि ये ऑफ है। कहां से ऑफ है, यहां पर आकर के, और फिर यहां पर आपको नीचे मिलता है मोर ऑप्शन, और मोर ऑप्शन पे जाने के बाद यहां पर ऑप्शन मिलता है, ऑप्शन वाला बटन। तो यहां पर आकर के इनेबल फिल हैंडल एक होता है, ठीक है, उसको आपको ऑन करना होता है। इनेबल फिल हैंडल को क्या करना होता है, ऑन करना होता है, तभी ये जो है आपको शो होगा। तो ये ऑन कहां से होगा, सीधे चले चलना है एडवांस ऑप्शन पर। तो यहां पर नीचे आपको एडवांस ऑप्शन दिखाई देगा और यहां पर आपको मिल जाता है इनेबल फिल हैंडल। कहां मिलता है ये ऑप्शन, तो यहां पर देखिए ये मिलता है enable fill handle drag and drop option. तो इसको आप टिक करके और यहां से ओके कर दीजिएगा। अब जब आप यहां से ड्रैग करेंगे ना तो यहां पर ये इस तरीके से आ जाएगा। लेकिन ये क्या, यहां पर तो डैश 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 आ रहा है, ये क्या है, तो यहां पर आपने कुछ नहीं दिया जिसकी वजह से ये डैश डैश आ रहा है। तो इसका सॉल्यूशन ये है कि सब पर अगर 5 ही परसेंट लगाना हो, ध्यान दीजिएगा, इन सब पर हम 5% लगाना चाहते हैं, भले ही हमने यहाँ पे दे रखा है अलग अलग क्राइटेरिया, लेकिन हम सब पे 5 ही परसेंट लगाना चाहते हैं। तो या तो सब में जाकर के हम 5 सेलेक्ट करें, या केवल यहां पर रह करके और हमें 5% लगाना है यहाँ पे, तो क्या करेंगे, यहां पर आएंगे और यहां से F2 press करेंगे और देखिए नीचे आने पर क्या चेंज हो रहा है। देखिए यहाँ पे E2 into F2 है, ठीक है, तो E2 ये है और F2 ये है, ठीक है। नीचे जैसे ही आते हैं तो ये क्या बन जाता है, E3 into F3। तो भाई E3 तो बनना ही चाहिए, लेकिन क्या ये F3 बनना चाहिए, क्योंकि F3 में तो कुछ नहीं है। तो हम क्या चाहते हैं ना कि 3 को फिक्स कर दिया जाए, क्योंकि F तो वही रह रहा है, 3 ही चेंज हो जा रहा है। तो यहाँ 3 को फिक्स करने के लिए डॉलर लगा दिया। अब जरा देखिए F2 में रो कौन सा है, कॉलम कौन सा है। F जो है कॉलम है, 2 जो है रो है।
तो ऐसे में 2 को हमने फिक्स कर दिया। अब जब एंटर करेंगे तो यहाँ ये टैक्स आ गया है और इसी के आधार पर नीचे और भी टैक्सेस आते चले जाएंगे आपके, ठीक है। तो अब आप जब देखेंगे F2 तो यहाँ पे आपको F2 ही नजर आएगा। अब जब यहाँ पर आते हैं तो यहाँ पर भी आपको क्या नजर आएगा, F का F तो है ही है पहले से, 2 बदल जा रहा था, 3 हो जा रहा था, जो कि चेंज हो गया। अब ये 2 ही रहेगा, फिर नीचे भी आएंगे तो ये 2 ही रहेगा, ये चेंज नहीं होगा। और रो या कॉलम दोनों में से कोई एक के पहले डॉलर लग गया, जैसे कि यहाँ पे F के पहले नहीं है लेकिन 2 के पहले लग गया, तो इसे कहते हैं मिक्स्ड cell address. क्या कहते हैं? Mixed cell address. और इसी में अगर इसके भी पहले डॉलर लग जाए, यानी F के पहले भी डॉलर लग जाए, तो इसे कहते हैं एब्सोल्यूट cell address, ठीक है। तो तीनों I hope कि आपको समझ में आया होगा। और यही चीज आपको सेम लिब्रा ऑफिस कैल्क में भी मिलेगा, यहां पर भी सेम वही मेथड है। तो यहां पर भी अगर मैं इसी सेम डेटा को कॉपी कर लेता हूं, देखिए यहां पर कॉपी करता हूं, इतना डेटा तो मैं कॉपी ही कर लेता हूं यहां से। ये कॉपी किया हमने और कॉपी करके और यहां से अब पेस्ट कर देते हैं इसको यहां पर, ठीक है। तो यहां पर आकर के और यहां कंट्रोल बी करके पेस्ट कर देते हैं। तो आप देखेंगे कि ये हैश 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 करके आ गया। तो इसको यहाँ से साइज बढ़ा लीजिएगा, साइज छोटी पड़ गई है जिसकी वजह से ये ऐसे आ रहा है, तो यहाँ से साइज को थोड़ा इंक्रीज कर लीजिए। अब यहाँ पर आते हैं, टैक्स को कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पर हम करेंगे टैक्स को कैलकुलेट, थोड़ा सा इसको छोटा करेंगे, यहाँ पर आते हैं। तो यहाँ पर टैक्स अमाउंट कैलकुलेट करते हैं। तो ये हो गया टैक्स AMOUNT tax amount, ठीक है। तो टैक्स अमाउंट कैसे आएगा, तो is equal to का निशान लगाएंगे और यहाँ पर इसको सेलेक्ट करेंगे। तो इसका cell address क्या है, D2 है, तो D2 हो गया। और मल्टीप्लाई बाई क्या करेंगे, मल्टीप्लाई बाई ये जो दिया गया है 5% इसी से मल्टीप्लाई कर देंगे। और इसमें भी सेम एरर, ठीक है, सेम दिक्कत आपको यहाँ पर भी आएगी, सेम गलती यहाँ पर भी आपसे होगी, क्योंकि अगर इसको डायरेक्टली ड्रैग कराते हैं तो ये नहीं आएगा। यहाँ पे देखिए ये खाली पड़ गया। तो इसको क्या करना है, फिक्स कर देना है। किसको फिक्स करना है, तो 2 को फिक्स कर देंगे यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे 2 को फिक्स कर दिया और यहाँ पे एंटर किया और यहाँ पर अगर इसको ड्रैग करा देते हैं तो आप देखेंगे कि सबका आ जाएगा, ठीक है। तो ये कौन सा cell address बना, यहाँ पर देखिए ये F2 करता हूं तो ये कौन सा cell address है, D2 जो है प्योर रिलेटिव cell address है, क्योंकि D और 2 में कुछ भी फिक्स नहीं है। फिक्स कैसे होगा, डॉलर लगाने से। और इसमें आपको कोई भी चीज फिक्स होता हुआ दिखाई नहीं पड़ेगा। लेकिन इनकेस D2 के बाद यहां पर आते हैं तो E2 में 2 फिक्स है, क्योंकि 2 के पहले डॉलर लग गया और 2 जो है रो है और E जो है कॉलम है, लेकिन E के पहले डॉलर नहीं लगा है। अगर E के पहले भी डॉलर होता यहां पर तो ये बन जाता है एब्सोल्यूट cell address, ठीक है। और अगर केवल एक ही के पहले डॉलर है तो वो क्या बन गया, मिक्स्ड cell address बन गया, और दोनों में से किसी के पहले डॉलर नहीं है तो वो रिलेटिव cell address कहलाता है, ठीक है। उम्मीद करता हूं ये बात समझ में आई होगी, ये कैलकुलेशन समझ में आया होगा, ये ड्रॉप डाउन समझ में आया होगा, सारी चीजें समझ में आई होंगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you for watching this video.